हेलो फ्रेंट्स वेलकम बैक टू मैं चैनल और आज यहां पर मैं रेडी मिट गरारी की फिट्लिंग करने के लिए बताऊंगी यह जो है तो यह रेडी मिट गरारा है और इसका जो साइज है वो काफी बड़ा है इसको मैं फिट करने वाली हूँ देखे इसका जो फूल बनाना है 39 और इसका हीप मुझे रखना है 33 और इसका वेश्ट जो है कमर उसको रखना है 27 इसी के नापी से यह तीनों नापी से मुझे इस गरारे की दुबारा से स्टीचिंग करके इसको उसी तरह से करना है तो इसमें कुछ खोल खाल ज्यादा करना नहीं है मैं बहुत सि यानि कि यह 40 इसका जो हीप है जिसे मुझे अभी 33 बनाना है तो यहाँ पर जो भी कटिंग होगी खोल खालोगा वो उपर साइड से ही मैं करने वाली हूँ देखें यहाँ पर मैं एक निसान लगा ले रही हूँ यहाँ पर मैं 41 इंच पर निसान लगा ले रही हूँ यहाँ पर जो इलास्टिक पहले से लगा हुआ है उसको मैं कट करके निकाल दूँगी उसे पहले इसको पहले उल्टा कर लेते हैं देखें यहाँ पर मैंने इसको उल्टा कर लिया है उल्टा करने के बाद एक निसान और एक से देड़ इंच जो पहले से है उसको कट करके निकाल देना है यहाँ पर पहले निसान लगा लेना है अब 41 पर मैं से निसान लगा रही हूँ क्योंकि यहाँ पर मैं जो पूरे में लाश्टिक लगाऊंगी तो उसके लिए मैं अलग से कपड़ा जोइन नहीं करूँगी बलकि उसी कपड़े को यहाँ पर जो है तो दो इंच मैं उपर से फोल्ड कर दूँगी इलाश्टिक को मोर दूँगी तो यह जो है तो 39 फूल लेंद यह बन करके तयार हो जाएगा लाश्टिक जो मैं बाद में लगाऊंगी उसमें फोल्ड हो जाएगा फोल्ड हो जाने के बाद जो है तो यह 39 का हो जाएगा इसलिए यहाँ पर मैं 41 पर एक निसान लगा रही हूँ, देखिए यहाँ पर मैंने लाश्टिक जो पहले से लगा हुआ, तो उसको कट करके निकाल दिया है, और देखिए अभी जो यहाँ पर जो है तो मैं hip का निसान लगा ली रही हूँ, hip जो है तो 33 है, तो 33 में मैं 3 इंच प्लस दे रही हूँ लूजिंग के लिए उसके बाद फी निसान लगा ले रही हूँ देखें आपर मैं 2 सेट से निसान लगा ले रही हूँ लेकिन जो भी सिलाई होगी तो वो आसन के पास ही करना है सेट से सिलाई नहीं करना है यानि देड़ इंच मुझे आसन के पास से सिलाई करना है देखिए ये जो है तो ये गरारे का जो है तो आसन है अब यहाँ से मैं देड़ इंच में निसान लगा ले रही हूँ और फ्रेंड्स अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया अब देखिए यहाँ पर मैं देड़ इंच का एक निसान लगा ले रही हूँ आसन के पास और यहाँ पर आसन के पास ही इसको एक्स्ट्रा कपड़ा को सिल देंगे तो ये फिटिंग हो जाएगा इस तरह से नीचे तक पुरा सिलाई कर देना है आसन को में फेबरिक और अस्तर का कपड़ा इसको दोनों को लेकर कि इस तरह से सिलाई कर देना है अब देखिए यहाँ पर मैंने आसन के पास जो है तो देड़ इंच जो है तो सिलाई कर दिया है उसके बाद देखें यहाँ पर पहले से प्लेटे डली हुई इसमें आधा इंच और ज्यादा एक्ष्ट्रा लेकर कि मैं इसको और थोड़ा सा ज्यादा कर दे रही हूँ इससे भी जो है तो हीप जो है तो वो छोटा हो जाएगा यानि कि साइज का बनाना है वो बन जाएगा यहाँ पर जितने भी प्लेटे हैं उनमें आधा इंच को प्लस करके सिलाई कर देना है अब देखें यहाँ पर आशन से सिलाई करते हुए लेकर के पूरी नीचे पर तक सिलाई करके आना है अब देखें यहाँ पर मैंने आशन को जो है तो कर दिया है सिलाई करने के बार यह हिप के अकौर्डिंग हो गया जितना कि मुझको रखना है अब देखिए यहाँ पर जो है तो main fabric और अस्तर के कपड़े को भी आपर सिलाई कर देना है क्योंकि फिर elastic लगाते हैं टाइम कोई दिक्कत नहीं होगा इस तरह से दोनों कपड़े को attach कर देना है अब देखिए यहाँ पर मैं elastic को भी ले लेती हूँ नाप करके elastic जो है तो कमर के according डलाएगा यानि कि जितना भी कमर उसे 3 या 4 इंच जो है तो minus कर देना है यानि कमर से 3 या 4 इंच छोटा elastic ही डलाता है अब यहाँ पर मैं इसको भी इस तरह से गोल करके सिलाई कर दे रही हूँ गोलाई में इस तरह से सिलाई कर देना है तीन से चार बर अच्छा तरीकी से इसको तरह से सिलाई दने से फिर बाद में elastic जो है तो वो हटेगा नहीं तूटेगा नहीं इस तरह से मजबूत हो जाएगा अब देखिए यहाँ पर मैंने elastic को attach कर दिया है अब यहाँ पर जो है तो मैं कमर के पास elastic लगाऊंगी देखिए यहाँ पर जो है तो गरारा का कपड़ा है अब गरारे की कपड़े में मैं इस तरह से elastic को लगा करके फोल्ड कर दूँगी देखिए इस तरह से पहले रख ले रहा है उसके बाद आधा इंच कपड़ा जो है तो नीचे तरह इस तरह से मोड़ करके देखिए इस तरह से मोड़ना है और कपड़े में ही सिलाई करना है लाश्टिक में सिलाई नहीं करना है कपड़े में करना है और elastic को टानते जाना है कपड़े के recording करते जाना है जहाँ जहाँ सिलाई हो जा रहा है वहाँ छोड़ देना है जहाँ पर नहीं सिलाई हुआ वहाँ पर टान करके equal elastic को और कपड़े को equal रखना है और कपड़े में ही सिलाई लगाना है लास्टिक में सिलाई नहीं लगाना है देखे इस तरह से पहले लास्टिक को टानना है जहां पर सिलाई हो चुका है उसके बाद जहां सिलाई नहीं हुआ है उसके एकॉर्डिंग करने के बाद इस तरह से कपड़े को फोल्ड करना है अं कि यहां पर मैंड लास्टिक जो है तो लग गया आपकापड़ और इलास्टिक को टान करके किष्ट एकवल में कर लेना है देखिए इस तरह से टानना है अब यहांपर कपड़ा और लास्टिक को भी सिलाइ commissions करके इस तरह अटेश कर देना है यह कि अ और देखी फ्रेंड्स यहां पर मैंने गरारे की जो है तो परफेक्ट फिटिंग कर ली है यहां पर उपर मैंने कट करके निकाल दिया था उसके बाद यहां पर मैंने इलाश्टिक को फोल कर दिया और जितना मुझे इसकी लंबाई रखनी थी यानि 39 यह बन करके 39 तयार हो च चुका है यह काफी बड़ा साइस था और इसको मैंने परफेक्ट फिटिंग कर दिया है वीडियो के थोड़ी भी पसंद आयू फ्रेंड तो प्लीस मेरे वीडियो के लाइक कर दीजेगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजेगा वीडियो देखने के लिए था इंक्य श्राइब कर दियुए